Pal Pal News के न्यूज रूम में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ Nadeem Akram. खबर की शुरुआत करने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी अपील, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो की अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। और अगर ये वीडियो आप फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर देख रहे हैं तो इंस्टाग्राम और ट्विटर पर हमें फॉलो कीजिए और फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक करना ना भूलिएगा। भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह राज्यसभा में कल कश्मीर से धारा 370 हटाने के बिल को पास किया, उसी के साथ साथ मीडिया का एक अलग खेल देखने को मिला और बार बार एक फुटेज हम लोगों के सामने दिखाई गई कि देखिए अमित शाह की किस तरह नरेंद्र मोदी जी ने पीठ थपथपाई है। इन मुद्दों के ऊपर लंबी लंबी डिबेट छेड़ी जा रही है, इन मुद्दों के ऊपर बड़ी बारीकी से बात की जा रही है। जिन्हें धारा 370 का मतलब भी नहीं पता है वो भी आकर के अपना ज्ञान बखेर रहे हैं। और इसी के साथ साथ उन तमाम देश के मुद्दों को कहीं दरकिनार कर दिया गया है जिसकी खबर आप लोगों के पास पहुंचना लाजमी है, पर ये वो खबर आप लोगों के सामने पहुंचने नहीं देना चाहते, ना ही ये चाहते हैं कि देश में तमाम मुद्दों से आप रूबरू हो पाए। सिर्फ धारा 370 की आड़ में भारतीय जनता पार्टी की पिट्ठू बनी हमारी मीडिया उन तमाम खबरों का गला घोट रही है जिस खबर के बारे में आपको बताया जाना चाहिए। जहां कल तक अयोध्या बाबरी मस्जिद को लेकर के मध्यस्थता टीम तक हमारा भोपू मीडिया गला फाड़ता हुआ नजर आया, अयोध्या राम मंदिर विवाद बताने से गुरेज नहीं की, तो जहां बाबरी मस्जिद को लेकर के इनके होठों से एक शब्द नहीं फूटा, ये लोग अब उन मुद्दों को दरकिनार किए बैठे हैं। धारा 370 को लेकर के जिस तरह नरेंद्र मोदी की तारीफ और अमित शाह की तारीफ करने पर हमारा मीडिया तुला हुआ है, उन लोगों को आज सुप्रीम कोर्ट में जो बहस राम मंदिर और अयोध्या विवाद को लेकर के हुई वो भी दुनिया को बताना जरूरी हो चला है, क्योंकि उन मुद्दों को इस तरह छुपा दिया गया है जैसे धारा 370 लागू करने के बाद देश में कोई मुद्दा बचा ही नहीं है, कोई खबर बची ही नहीं है। और अयोध्या बाबरी मस्जिद विवाद को इसलिए भी छुपाने पर हमारा मीडिया लगा है कि सुप्रीम कोर्ट ने निर्मोही अखाड़े को बड़ी बुरी तरह से लताड़ दिया है और साफ शब्दों में कह दिया है कि आपको मंदिर होने के सबूत दिखाने ही पड़ेंगे। तो चलिए इस पर ज्यादा ना बात करके आपको बताते चलें कि पूरा मामला क्या है।
बाबरी और अयोध्या मामले में सुप्रीम कोर्ट में आज फिर से सुनवाई चली और भूमि विवाद मामले में निर्मोही अखाड़े से दस्तावेज के तौर पर सबूत पेश करने को कहा गया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि मौखिक या लिखित तौर पर आपको कोर्ट में रिकॉर्ड दर्ज कराने होंगे, तभी उसे सबूत समझा जाएगा। वहीं निर्मोही अखाड़े ने कहा कि 1982 में जो डकैती हुई थी उसमें सारे रिकॉर्ड खो गए हैं। निर्मोही अखाड़े के वकील इस मामले में आज बहस कर रहे थे। सुनवाई में ओनरशिप और कब्जे को लेकर मांग कर रहे थे। ओनरशिप का मतलब सीधे तौर पर मालिकाना हक नहीं, कब्जे से है। उनका कहना है कि जन्मभूमि पर कब्जा दिया जाए। बाकी सुप्रीम कोर्ट अयोध्या भूमि विवाद मामले में मंगलवार से रोज सुनवाई कर रहा है। मध्यस्थता के माध्यम से जब कोई आसान हल नहीं निकला तो सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में रोज सुनवाई करने का फैसला लिया है। चीफ जस्टिस रंजन गोगोई की अध्यक्षता में 5 सदस्यीय संविधान पीठ के मामले में सुनवाई की जा रही। अयोध्या विवाद मामले में निर्मोही अखाड़े के पक्ष सुनने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने जमीन पर कब्जे के संबंध में कागजी सबूत मांगे हैं। इससे पहले भी अयोध्या कोर्ट पर दूसरे दिन की सुनवाई पर फिर से उन्होंने मालिकाना हक की बात कही और कहा कि उसे निर्मोही अखाड़े को सौंप दिया जाना चाहिए। निर्मोही अखाड़े ने अपनी दलील में जो कहा वो ये था कि राम मंदिर निर्माण के लिए अहम 2.77 एकड़ जमीन का निर्माण और प्रबंधन अनुमति निर्मोही अखाड़े को दी जानी चाहिए। इसके लिए 1934 में मुस्लिम पक्ष भी वहां प्रवेश करने की अनुमति नहीं थी और इसी आधार पर उन्हें ये जमीन सौंप दी जानी चाहिए। निर्मोही अखाड़े की ओर से सुशील जैन और रंजन गोगोई की अगुवाई में 5 जजों की संवैधानिक बेंच इस पर दलील रख रहे हैं। बता दें कि मंगलवार को अयोध्या विवाद को लेकर प्रधान न्यायाधीश रंजन गोगोई की अध्यक्षता में नियमित सुनवाई मंगलवार से हो रही है और सुनवाई जारी है।
निर्मोही अखाड़ा के वकील ने बताया कि 1961 में वक्फ बोर्ड ने विवादित स्थल पर दावा ठोका था, लेकिन हम वहां पर सदियों से पूजा करते आ रहे हैं और हमारे पुजारी भी प्रबंधन को संभाल रहे थे। निर्मोही अखाड़े ने अदालत में कहा कि जमीन पर सिर्फ और सिर्फ हमारा हक है, हमसे पूजा का अधिकार छीना गया है। अदालत हमारा हक विवादित जमीन से क्यों बेहाल करने पर तुली है। मंगलवार को जब ये बात साफ हो गई कि 1982 में जब पूरी तरह से निर्मोही अखाड़े के जो ज़मीनी कागजात थे वो चोरी हो गए, तो फिर किस आधार पर इतने सालों से बाबरी मस्जिद और अयोध्या के नाम पर नफरत बोई जा रही है और सरकार ये है कि सिर्फ अपने सत्ता में बने रहने के लिए इस विवाद को सॉल्व नहीं होने देना चाहती, और जब मध्यस्थता से कोई हल नहीं निकला है तो अब रोज सुनवाई करके इसका हल निकालने की कोशिश की जा रही है।
तो दोस्तों, आपने देखा कि सीजीआई रंजन गोगोई ने साफ शब्दों में निर्मोही अखाड़े से कहा, जो लंबा ज्ञान बखेर रहे थे, जब उन्हें लताड़ा गया और कहा गया कि आप इस तरीके से जो केस की सुनवाई को डाइवर्ट नहीं कर सकते और ना ही इस केस के बारे में जब आपको मौका दिया जाए तब आप अपनी बात को रखें। जब उनसे सवाल पूछा गया राम मंदिर को लेकर के अयोध्या भूमि विवाद में किस तरह राम मंदिर होने के सबूत हैं, जब बात करने की बात आई तो मस्जिद को लेकर के बताने लगे कि इतिहास बताने लगे कि पहले 5 टाइम की नमाज होती थी, फिर इस दिन से लेकर के इस दिन के बीच नमाज बंद कर दी गई, फिर हफ्ते में एक दिन नमाज के लिए कहा गया, फिर उसके बाद वो भी बंद कर दी गई। जब ये बातों के फेर को घुमाने की कोशिश की गई तो जस्टिस रंजन गोगोई ने साफ शब्दों में कह दिया कि आप इधर उधर की बात ना करें, मुद्दे की बात करें, आप सबूत दें कि वहां मंदिर का निर्माण था तो हम मानेंगे। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट की हर कोई प्रशंसा करता हुआ नजर आ रहा है। जिस तरीके से निर्मोही अखाड़े को आज फटकार लगी, इसके बारे में हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया बताना नहीं चाह रहा। ये इतने बड़े फैसले को 370 धारा के तहत दबाने की कोशिश मीडिया द्वारा की जा रही है, ये बेहद ही शर्मनाक हो चला है। जहां उन्नाव की बेटी पर सवाल किया जाना चाहिए था, वहां सवाल नहीं पूछे जा रहे। जब भाजपा को घेरने का वक्त आता है तो मुद्दों से दूर खड़ी हुई भाजपा और मीडिया नजर आती है, और जब वाकई में मुद्दों के ऊपर बात करने का वक्त आता है तो ऐसी बहरी बन जाती है कि देश में सिर्फ सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है। 70 सालों की दुहाई देने वाली बीजेपी ये नहीं बता पा रही है कि उनके इस कदम से किसका फायदा होगा, और ना ही बीजेपी उन लोगों पर लगाम लगा रही है जो अपनी गंदी मानसिकता सोशल मीडिया पर जी भर करके परोस रहे हैं। जिस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल कश्मीर की बेटियों के लिए किया जा रहा है वो वाकई बेहद डराने वाला साबित होने वाला है। पर भले ही वो लोग इन मुद्दों की आड़ में आपको जो देश के और तमाम मुद्दे हैं उनसे रूबरू कराएं या ना कराएं, मैं अक्सर इन मुद्दों से आपको यूं ही रूबरू कराता रहूंगा। शुक्रिया।
ये दाग दाग उजाला, ये शब गज़ीदा सहर, वो इंतज़ार था जिसका, ये वो सहर तो नहीं, ये वो सहर तो नहीं जिसकी आरज़ू लेकर चले थे यार के मिल जाएगी कहीं न कहीं। मुल्क को आज़ाद हुए 70 साल गुजर चुके हैं। इस बीच हमने बहुत कुछ खोया और बहुत कुछ पाया। आज मुल्क के हालात तेज़ी से बदल रहे हैं। इन बदलते हुए हालात पर नज़र रखने के लिए देखते रहिए सियासतनामा pal pal news पर।